Welcome to Khalsa computer. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल पर बने रहें नई अपडेट के लिए।
नमस्कार, मेरा नाम रंजीत सिंह, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel khalsa Computer पर। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप फ़ोन द्वारा ही घर बैठे अपने आधार कार्ड के ऊपर अपना mobile number कैसे ऐड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आधार कार्ड के ऊपर किसी तरीके का कोई भी करेक्शन करने के लिए आपको आधार सेंटर पर जाना ज़रूरी होता था, लेकिन अब यूडीआई की तरफ से आप अपने आधार कार्ड के ऊपर mobile number को घर बैठे ही अपडेट कर सकते हैं। साथ ही जीरो से पाँच साल के बच्चे का एनरोलमेंट भी आप घर पर ही करवा सकते हैं। तो चलिए फ़ोन पर ये सब हम कैसे करेंगे सीख लेते हैं। जैसा कि हम अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुके हैं, तो यहाँ पर इस वेबसाइट पर पहुँचने के लिए आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर सर्विसेज रिक्वेस्ट फॉर दूरस्थ बैंकिंग की आपको कुछ सेवाएँ मिल जाएंगी, जिसमें आपको नीचे की तरफ स्क्रॉलिंग करना है। तो यहाँ पर आपको एक सेवा मिलेगी आधार मोबाइल अपडेट की, तो यहाँ से आप mobile number अपडेट कर सकते हैं, और चाइल्ड आधार एनरोलमेंट की, तो यहाँ से आप अपने बच्चे का एनरोलमेंट यहाँ से भर सकते हैं। तो जैसे हम mobile number को अपडेट करना चाहते हैं तो आपको इसके ऊपर टिक कर देना होगा। उसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉलिंग करना है तो आपके सामने ये पूरा यहाँ पे फॉर्म खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर सॉल्यूशंस में आपको टिक करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, मिस्टर, मिसेस, मिस। इसमें से आपको जो भी आपका है वो आपको यहाँ पे चुन लेना है। फर्स्ट नेम में आपको अपने आधार कार्ड के ऊपर जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो यहाँ पे डाल देना है। लास्ट नेम आपका जो है वो यहाँ पे डाल देना है। जो भी आप mobile number ऐड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड करनी होगी। फर्स्ट लाइन एड्रेस में जो भी आपके आधार कार्ड के ऊपर एड्रेस है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। सेम एड्रेस अगर आपका है तो आप यहाँ पे सेकंड लाइन में भी उसको डाल सकते हैं। जो आपका पिन कोड है वो आपको यहाँ पे पिन कोड डालना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस का मिल जाएगा, तो यहाँ पे क्लिक करके आपको पास के जो भी आपके नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पे आप बहुत से पोस्ट ऑफिस जो आपके पास के हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो भी आपके पास का है आपको उसे चुन लेना है। उसके बाद सब डिवीज़न आपका अपने आप से भर जाएगा, डिवीज़न भी अपने आप से भर जाएगा, रीजन्स भी आपका अपने आप से भर जाएगा, सर्किल भी भर जाएगा, स्टेट भी भर जाएगा। एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट जो आपको है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा please add my new mobile number. उसके बाद नीचे आपको मैंडेटरी डिस्क्लेमर मिल जाएगा, तो यहाँ पर I agree के ऊपर आपको टिक कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा जो आपको यहाँ पे मिल रहा है वो टेस्ट वेरिफिकेशंस में आपको इस नीचे वाले बॉक्स में डाल देना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही आपको your submission has been successful का मैसेज मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और उसका मैसेज पोस्ट ऑफिस में जा चुका है। अब लगभग पाँच से सात दिन में पोस्ट ऑफिस द्वारा एक पोस्टमैन आपके घर आएगा जो बायोमेट्रिक मशीन से आपका यहाँ पे केवाईसी करेगा और आपके आधार कार्ड के ऊपर आपके mobile number को ऐड करके सबमिट कर देगा। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।